आप के पास Samsung की कोई भी स्मार्ट TV हो उसमें आप किसी भी एप को अपडेट करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा सबसे पहले smart tv का plug लगा दीजिए और power button से आपको अपनी smart tv को सबसे पहले उसका switch on कर लेना है तो चलिए से हम on कर लेते हैं यह देख सकते हैं हमारी यह smart tv है उसका switch है वो on हो रहा है तो इस तरीके से उसका switch on हो जाएगा switch on होने के बाद आपको इसमें जो button है यानि कि जो आपका remote है उसमें जो button है आपको यहाँ पर home button प्रेस करना यह देख सकते हैं home button यहाँ पर है तो मैंने home button दबा दिया जैसे आप यहाँ home button दबाएंगे उसके वाद आपके सामने यहाँ menu खुल के आजाएया नीचे की तरब तो यहाँ पर आपको side वाले button पर यह चार वेटन जो होते हैं side वाले button है उस पर आपको इस तरीके से करना है और यहाँ पर आपको देखना एप्स ठीक है यहाँ यह देख सकते हैं यह आप पर खुल गया जीका में काम करना होता है जब आपका इंटरनेट जितना फास्ट होगा तभी आपका ये वर्क ना इंटरनेट को lle करें आप आप हो रिमॉट लेना है रिमॉट आपको ऊपर वाला बटन दबाना ठीक है इस तरीके से तो यहाँ पर आपको फिर से रिमॉट का ऊपरवाला जो फटन है इस तरीके से दवाना है तो यह उट अपडेडं यहाँ तो यहाँ पर आप को आपको क्या अब करना चाहते हैं तो आपको उसी एप पर क्या करना है नीचे लेकर आना ये lining जो lining आपको दिख रहा है है ये वाली यह आपको आज आएगी lining इस तरीचे से यसे मैं आपको दिखाता हूँ मैं यह इदर लेकर आता हूँ इस lining को जैसे में ideal cinema को करना चालतों मैं आगया हूं उसकर आपको इस बटन से इस त्रीके मेन को कि लेकि भीड़ी आपको इस तरीके भी प्रेस करेंगे उसके बादाए मैं इस तरीक से कुलके आ जाएगा यहाँ पर समराची तत्रीके से एक नैना फिक थे सामरे में पेज कहल का साई Tell कोई भी सेमसंग की टीवी हो, उसमें किसी भी एप को आप इस तरीके से अपडेट कर सकते हैं, फिलाल मैं इस वीडियो में लेता हूं बजाए, ये वीडियो आपको कैसे लिए, कमेंट पे हमें जरू बताईए, जैहन्द!